तेवर का ये ट्रैक आप सुन रहे थे जमशेदपुर एक सौ चार पॉइंट आठ एफ एम रेडियो धूम पर और शो का नाम मॉर्निंग मस्ती। ट्यूसडे की ये मॉर्निंग और मैं कौन आपके साथ। यहां से अपने शो के थर्ड आवर की शुरुआत हो चली है, यानी सुबह के नौ बज चुके हैं और एक बहुत ही खास इंसान से आपकी मुलाकात मैं करवाने वाला हूं, जैसा मैंने आपको कहा था। सो, आज इस समय मेरे साथ स्टूडियो में मिस्टर Bikrant Tiwary, आप सी ई ओ हैं grow-trees डॉट कॉम के, और अगर बात करें तो पिछले आठ सालों में पैंतीस लाख से ज्यादा पौधे पूरे देश में लगा चुके हैं। और इनसे जरा हम इनके बारे में जानते हैं कि जो जमशेदपुर कनेक्शन है, झारखंड कनेक्शन है, वो क्या है। सो, बहुत बहुत स्वागत है आपका विक्रांत हमारे स्टूडियो में और जमशेदपुर में भी।
प्रसून जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे मौका देने का, आपसे मिलने का, क्योंकि आपका शो मैं सुनता रहता था, मिला नहीं था कभी।
अरे वाह।
और आ, मुझे आपने जो बताया बिल्कुल सही कहा।
<laughs>
grow-trees डॉट कॉम पिछले आठ सालों में लगभग पैंतीस लाख पौधे भारत के चौदह राज्यों में लगा चुके हैं।
जी जी।
और रही बात मेरी, मैं कौन हूँ, तो मैं आपके जैसा ही जमशेदपुर से उठा हुआ एक लड़का और जमशेदपुर में ही जन्मा, पला बढ़ा। यहीं से मेरी प्रारंभिक शिक्षा, आप कह सकते हैं मैंने अपना ग्रेजुएशन यहीं से किया।
ओके।
और मैं लगभग ग्यारह बारह सालों तक कॉर्पोरेट लाइफ में जॉब करने के बाद I have decided to move on from M N C to development sector.
Okay.
और लगभग दस सालों से मैं बॉम्बे में हूँ। मैं I am Calcutta alumnus.
चीज़ आपसे जानना चाहूंगा कि इतना हायर एजुकेशन लेने के बाद, कॉर्पोरेट लाइफ जीने के बाद, दस पंद्रह साल कॉर्पोरेट में काम करने के बाद, फिर आपको ये क्यों लगा कि आपको डेवलपमेंट सेक्टर में जाना चाहिए?
बहुत बेहतर क्वेश्चन है आपका। आ, मैं सच कहूँ तो एक समय था कि जब आप अगर कुछ अच्छा काम करना चाहते हैं तो या तो आपको कोई चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन खोलना पड़ेगा या आपको ग्रांट डोनेशन पर डिपेंड करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल
फिर मैंने आ, सोचा कि क्यों नहीं हमारे जो हमारे जैसे लोग, मतलब मुझसे भी बेहतर लोग हैं जो कि काफ़ी स्किल्ड हैं और उनके पास काफ़ी हुनर है, उस हुनर को देश की जो आपको कह सकते हैं बॉटम ऑफ the pyramid जो है उसको डेवलप करने में, उसको ऊपर उठाने में हेल्प किया जा सके।
बिल्कुल। जी
और ये सच बताऊं तो मेरी मुलाकात हुई गिव इंडिया के फाउंडर डायरेक्टर वेंकट कृष्णन, जो कि खुद I I am Ahmedabad alumnus हैं। अगर आप गिव इंडिया जानते होंगे, जिसके जिसके चेयरमैन में रह चुके हैं मिस्टर वाघुल, आई सी आई सी आई बैंक के एक्स चेयरमैन।
जी।
तो जब उन लोगों से मेरी मुलाकात हुई तो मुझे लगा ज़िंदगी में बहुत कुछ करना है। और, और इत्तेफाक से उसी समय थ्री इडियट मूवी भी लॉन्च हुआ था, तो मुझे ये थोड़ा थोड़ा दिमाग में लगा कि शायद हाँ कि शायद लाइफ को ए टी एम मशीन नहीं बनाना है, there should be something जिसके लिए मैं चाहता हूँ कि हाँ मैं ये कर रहा हूँ।
अरे वाह। <laughs> स्ट्राइक कर गया। बिल्कुल।
और तब मैंने डिसाइड किया कि मैं डेवलपमेंट सेक्टर में शिफ्ट करना चाहता हूँ, मेरे स्किल्स को मैं वहाँ दे करके उसको और आगे जो भी हेल्प कर सकूँ मैं करूँ।
और मैं जरा ये जानूंगा कि जो एक्चुअली मोटो था इस चीज का वो क्या था।
आपसे जानना चाहूंगा मैं कि जब grow-trees डॉट कॉम आपने शुरू किया, आपको ये लगा कि कॉर्पोरेट लाइफ से आप डेवलपमेंट सेक्टर में आए, इसके पीछे का मोटो क्या था grow-trees डॉट कॉम को शुरू करने का?
सो grow-trees डॉट कॉम को शुरू करने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे फाउंडर चेयरमैन मिस्टर प्रदीप शाह को एक गार्डन gift किया गया था इसराइल में, और उनके दिमाग में था कि यार जब इसराइल इतना छोटा देश होकर के इतना बेहतर काम कर सकता है तो क्यों नहीं भारत में हम ये एक कल्चर इंकलकेट करें जहां हर व्यक्ति, चाहे वो किसी की याद में, किसी के जन्मदिन पर, किसी के शादी के सालगिरह पर या कोई भी फंक्शन हो, उस पर वो पेड़ लगाए और पेड़ के थ्रू ग्रीट करे।
इजराइल में। बिल्कुल, क्या बात,
मतलब मतलब मैं चैरिटी की बात नहीं कर रहा हूं कि आप एक पेड़ लगा दो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
Greet with trees, this is the concept motto of our organisation.
क्या बात
यही वजह है कि आप देखिए कि हम इंडिया में W W F India, U N E P के साथ भी पार्टनर हैं और हमारे काफ़ी ग्लोबल पार्टनर्स भी हैं। और हमारा कॉस्टिंग जो है आप देखेंगे, एक आपका सी सी डी का कैपेचिनो का कॉस्ट से भी कम है।
जी।
<laughs> मतलब मात्र पचासी रुपीज़ में कोई भी व्यक्ति पूरे विश्व में कहीं से भी हमारे वेबसाइट पर आ सकता है grow-trees डॉट कॉम पे, और पचासी रुपीज़ पे करके इंस्टेंटली किसी भी व्यक्ति के नाम पर वो पेड़ को लगाकर ग्रीट कर सकता है, डेडिकेट कर सकता है।
और उसको कैसे पता चलेगा कि उसने कर दिया है और किस जगह पे लगाया गया है?
Exactly. सो हमारा मॉडल ऐसा है, नवंबर दिसंबर से नर्सरी का काम शुरू होता है और ये नर्सरी में हम पौधों को नर्चर करते हैं।
जी,
ड्यूरिंग मानसून टाइम में हम प्लांटेशन करते हैं, then उसके बाद एक साल तक उसका नर्चर करते हैं, देखभाल करते हैं, और एक साल के बाद ऑडिट भी करते हैं प्रोजेक्ट का, ताकि ये पौधे कितने सर्वाइव किए हैं, कितने हुए हैं वगैरह वगैरह, हम उसको चेक करते हैं।
वो कितना बड़ा हुआ, कितना सरवाइव किया जी।
और हमारे वेबसाइट पर एक फीचर है लोकेट ट्री, हर सर्टिफिकेट एक unique नंबर के साथ कैरी करता है।
ओके, जैसे मेरे वाले पे सर्टिफिकेट नंबर है one two seven eight three one four.
Perfect.
Okay,
अभी ये आप हमारे वेबसाइट पर अगर जाएं और लोकेट ट्री फीचर में ये पंचिंग करेंगे नंबर को, तो आपको with the help of Google Earth ये दिखेगा कहाँ आपका पेड़ लगाया गया है, वो प्रोजेक्ट एरिया कहाँ है।
क्या बात है। सो, जमशेदपुर में आपको ये बता दूं कि विक्रांत ने मुझे भी एक ट्री gift किया है नए साल के मौके पर, और ये उसका सर्टिफिकेट नंबर था जो मैंने बताया।
जी
तो अब शो के बाद मैं जरूर चेक करने वाला हूं कि ये कहाँ पे है।
बिल्कुल बिल्कुल,
सो, लोग इस तरीके से, अगर मान लीजिए कि मेरा बर्थडे है या फिर किसी की एनिवर्सरी है, वो अगर किसी को gift करना चाहते हैं तो वो grow-trees डॉट कॉम पे जा करके और कर सकते हैं ईजिली।
करेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। दो से तीन मिनट लगेगा हार्डली, और बहुत सारे डिजाइन से सर्टिफिकेट के, ग्रीटिंग के, उसको आप चूज कर सकते हैं, इंस्टेंटली gift कर सकते हैं।
विक्रांत, एक चीज आपसे जानना चाहूंगा मैं कि कॉर्पोरेट लाइफ आपने एंजॉय की कह सकते हैं, बहुत ही अच्छी खासी सैलरी पैकेज, लेकिन ये सब कुछ छोड़ के, जो किसी का ड्रीम होता है वो छोड़ के आप डेवलपमेंट सेक्टर में आए। नो डाउट फैमिली में भी बहुत सारे लोगों ने ऑब्जेक्शन किया होगा कि नहीं यार ऐसे ऐसे कैसे, और जो आम आदमी है वो ये सोचेगा कि फिर तो इसका पढ़ा लिखा बेकार गया कि इतना ज्यादा पढ़ने के बाद फिर इस सेक्टर में आके काम करना। तो आपको ऐसा नहीं लगता?
मुझे आ, सच बताऊं तो मुझे बड़ा हंसी आ रहा था जब आप कह रहे थे ना कि आम आदमी तो सोचेगा बेकार चला गया।
हाँ
This is very unfortunate, और ये बहुत दुख की बात है कि लोगों को लगता है कि पढ़ाई का मतलब पैसा कमाना है।
जी।
ये ये कैल हाँ, तो ये कैलकुलेशन ही गलत है।
ओके, ये यही सुनना चाह रहा था मैं।
आप देखिए, माने ये हमारे समाज में आप एक तरफ ये कहते हैं बचपन से कि यार दूसरों की मदद करो, सेवा करो, सच बोलो, और बड़ा होते ही आप उस बच्चे से उम्मीद करते हैं कि पैसा कमाओ, बाकी सारी रिवर्स हो जाता है, जो जो शायद मेरे लाइफ में नहीं हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल, सारी चीजें चेंज हो जाती हैं। बिल्कुल।
और मैंने जैसे बताया, एक बुक था Stay Hungry Stay Foolish, Stay Hungry Stay Foolish, written by Rashmi Bansal, I I M Ahmedabad की लड़की है, उसने लिखा है।
hmm,
और जब मैंने वो पढ़ा था तभी मैंने बताया आपको, मैं गिव इंडिया के फाउंडर वेंकट कृष्णन के बारे में पढ़ा। जब मैंने उनसे मुलाकात किया तो मुझे लगा मैं कुछ भी नहीं हूँ उनके सामने यार, I mean like he is I I M Ahmedabad graduate, so much experience, इन्होंने लाइफ को डिवोट कर दिया डेवलपमेंट सेक्टर में।
बिल्कुल।
सो, मैं कौन हूँ और मेरा पर्पस क्या है लाइफ का? क्या मेरे को पैसा, क्योंकि ट्रस्ट मी प्रसून, मेरे पास में डेली कम से कम दर्जनों रेज्यूमे आते हैं मेरे ऑफिस में। डिग्री का मतलब ये कभी नहीं कि आपको खुशी मिलेगा, ठीक है।
बिल्कुल सही बात है।
और मैंने वही कहा कि शायद थ्री इडियट मूवी, ये Stay Hungry Stay Foolish book, Venkat से मिलना और yes और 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 ये सब चीज़ों ने मुझे ये ये एहसास दिलाया कि आपकी जो स्किल्स हैं उसको आप बेहतर तरीके से यूज़ करके सिर्फ अपना नहीं, अपने साथ लाखों लोगों का चेहरे पे मुस्कुराहट लाइए।
And then grow trees dot com. क्या बात है।
आज प्रसून, अभी आपको ठंड लग रही थी, हम बात करते हैं कि यार ठंड बढ़ गई है और बढ़ने वाली है, आप बोल सकते हैं।
बिल्कुल।
जानवर शायद दुम हिला करके या थोड़ी आवाज़ें निकाल कर बोल सकता है, पेड़ बोल सकता है क्या कि मुझे तकलीफ हो रहा है, मुझे कुछ हो रहा है?
नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
लेकिन हकीकत यह है कि आप और मैं और इस देश में, इस दुनिया में रहने वाले हर लोग जो सांसें ले रहे हैं वो पेड़ की बदौलत ले रहे हैं। लेकिन हम और हम इतने एहसान फरामोश हो जाते हैं कभी कभी कि उसके लिए सोचना तक भूल जाते हैं।
और उन्हीं को तकलीफ दे रहे हैं। बिल्कुल
काट भी देते हैं ज़रूरत पड़ने पर, घर के पेड़ जो निकले होते हैं टहनियों को काट देते हैं क्योंकि हमें घर बनाना होता है।
बिल्कुल
तो डेवलपमेंट एट what cost, ये बहुत बड़ा फैक्टर था। और मैंने डिसाइड किया कि नहीं, मैं अपने स्किल्स को, जैसे मैं भी आपसे बात कर रहा हूँ और ऐसे करके मैं कितने लोगों को अवेयरनेस फैलाता हूँ कि ये आप करिए।
बिल्कुल, जरूरी भी है, बहुत जरूरी है।
और शायद हमारे देश में एक, एक बहुत बड़ी बात है कि अगर मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैं समझदार हूँ, तो शायद मेरी बातों को कुछ लोग सुनते भी हैं। अगर मैं शायद यही नहीं पढ़ा होता तो लोग सोचते हैं कि ये बेकार है, कुछ नहीं करता, इसलिए ये बकवास कर रहा है।
बिल्कुल, तो नहीं सुनते। ये सही बात कह रहे हैं। और वैसे भी कहते हैं कि पढ़ा लिखा कभी भी बेकार नहीं जाता है।
बिल्कुल।
आपसे ये जानना चाहूंगा मैं कि कहते हैं ना कि जो भी चीजें की जाएं उससे किसी का भला हो या फिर लोगों का फायदा हो, तो जो पौधे आप लगा रहे हैं, और अगर हम दलमा की बात करें, दलमा एरिया की बात करें, तो लगभग एक लाख पौधे वहां पे लगाए जा चुके हैं grow-trees डॉट कॉम के थ्रू, और आने वाले एक साल तक उसका टेक केयर भी किया जाएगा।
जी जी
और ये काम दिया गया है वहां के लोगों को ताकि वो ही मॉनिटर करें, वो ही सारी चीजें देखें।
जी जी जी।
तो आपको क्या लगता है कि इससे उनका कैसे भला हो सकता
सो uh, मैं आपको थोड़ा सा समय लूंगा, डिटेल में बता दूं।
है? जी
कि grow-trees डॉट कॉम जब पेड़ लगाता है या कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च करता है तो रैंडमली कोई भी काम नहीं करता है।
बिल्कुल।
हम पहले वहाँ पर एनालिसिस करते हैं कि वहाँ की ज़रूरतें क्या है, वहाँ के कम्युनिटीज़ के साथ में हम एक अवेयरनेस प्रोग्राम चलाते हैं, हम उनकी रजामंदी लेते हैं। Because अगर आप देखिए गवर्नमेंट के बहुत सारे स्कीम्स चलते हैं पेड़ लगाने के, हम वहाँ के लोकल कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व करते हैं, ग्राम पंचायत का मीटिंग बैठाते हैं, ग्राम पंचायत से पूछते हैं कि भाई साहब आप बताइए कि ये पौधे लगाने से क्या क्या फ़ायदा होंगे आपको, आपको लगता है कि ये आपका एडिशनल इनकम बढ़ा सकेगा, सस्टेनेबल लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सकेगा।
हम्म।
अगर वो उन सब पे रजामंदी करते हैं तो ही हम कार्यक्रम करते हैं।
जी।
जैसे हम नर्सरी का काम शुरू करते हैं तो नर्सरी के काम में वहाँ के जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ होते हैं, mainly women, they get employment.
बिल्कुल बिल्कुल।
So हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं वहाँ पर।
जी।
फिर वो नर्सरी में पौधों को नर्चर करती हैं, उस दरमियान उनको वेजेस मिलते हैं।
बिल्कुल।
Then वो पिट डिगिंग करते हैं, प्लांटेशन करते हैं, उस दरमियान उनको वेजेस मिलता है।
जी।
फिर उसके बाद वो साल भर तक देखभाल करते हैं उसका, और एक साल के बाद जैसा मैंने बताया कि हम अकेले संस्था है पूरे भारतवर्ष में, I think विश्व में, मैं क्लेम नहीं कर रहा हूँ बट शायद हम हैं जो ऑडिट भी कराता है थर्ड पार्टी से।
जी जी। क्या बात।
बाय एनी चांस अगर सर्वाइवल रेट हमारे एक्सपेक्टेशन से काफ़ी कम होते हैं, हम उसको रीप्लांट करते हैं बिना किसी extra cost to our client. और आपने पूछा उनको आमदनी के जरिया, एक मैंने बताया जो लोकल वेजेस मिलते हैं, हम वहाँ पर मिक्स स्पीसीज में जैसे जामुन, कस्टर्ड एप्पल जिसको सीताफल बोलते हैं, शरीफा बोलते हैं, आंवला, बेर, बैम्बू, जैक फ्रूट, मैंगो और इस तरह की बहुत सारी प्रजातियां मिक्स प्रजाति लगाते हैं।
बिल्कुल।
मैं एक बार मध्य प्रदेश में था और वहाँ पर एक बुजुर्ग आदिवासी पुरुष थे।
जी।
जब मैंने उनसे पूछा कि दादा आप क्या कर रहे हैं, वो फरवरी मार्च का समय था, वो महुआ चुन रहे थे, महुआ के फूल। मैंने पूछा अच्छा इसका क्या फ़ायदा है, तो कहें बेटा मेरा बेटा मुझसे पूछे या ना पूछे, मेरा देखभाल रखे चाहे ना रखे, ये पेड़ मेरे को ना हर साल दस हज़ार रुपया कमा के देता है।
ओके।
मैंने कैसे?
अरे वाह।
तो कहते हैं कि यहाँ पर हमारे पास में लगभग हज़ार महुआ के पेड़ हैं और एक महुआ का पेड़ लगभग बीस से पच्चीस किलो महुआ का फल देता है साल में, और उसकी बाजार की वैल्यू लगभग पच्चीस से तीस रुपए किलो होती है।
हम्म। बिल्कुल। के जी, ओके।
तो एक पेड़ लगभग पाँच सौ रुपये का उनको आमदनी कर देता है बिना कुछ किए।
बिल्कुल, बिना कुछ किए हुए।
एक बार उसको मैच्योर होने की देरी है।
बिल्कुल
अब सोचिए कि अगर एक हज़ार पेड़ है तो पाँच सौ रुपये के हिसाब से उनके पास कितनी की आमदनी हो गई भाई। तो ये सस्टेनेबल लाइवलीहुड होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। सो, ये वेल प्लान्ड और बहुत अच्छे तरीके से प्लान करके और तब वहां पे इम्प्लीमेंट किया जा रहा है।
यस
और जिस स्टडी की बात मैं कर रहा था उसके बिना ये पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं। कोई एक मैसेज जो आप यंगस्टर्स को देना चाहें और जो भी लोग आपको सुन रहे हैं उनको देना चाहें।
बिल्कुल, आ, मैं ज़रूर चाहूँगा जब आपकी ज़िंदगी में सुबह उठ करके नौकरी, स्कूल और इन सब चीज़ों में आप फंस जाते हैं तो नेचर के प्रति जो आपकी जिम्मेदारी है वो सिर्फ वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन में एक पौधा लगाकर फ़ोटो खींच के इंस्टाग्राम और फेसबुक तक ही सीमित रह जाता है। माफ़ कीजिएगा, मैं ये कड़वा सच है लेकिन मैं बोल रहा हूँ।
बिल्कुल।
मेरा ये मानना है कि आप एक कल्चर अपने आप में लाइए या एक नया साल का रेजोल्यूशन लाइए अपने आप में कि इस नए साल से जब भी कोई प्रोग्राम को आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, चाहे वो जन्मदिन हो, किसी का शादी का सालगिरह हो या कोई भी फंक्शन हो, इनफैक्ट किसी के मेमोरी में भी अगर आपको कुछ करना हो तो एक पेड़ लगाइए जो जीवन पर्यंत उसके याद में या उसके खुशी में हमेशा साथ देगा।
जी। बिल्कुल।
और ये मात्र एक छोटा सा तरीका है। आप हमारे website W W W dot grow hyphen trees dot com पे जाएं, मात्र पचासी रुपीज़ में आप एक पेड़ लगा करके इंस्टेंटली हमारे बहुत सारे डिज़ाइन से सर्टिफिकेट के कोई भी ई कार्ड का डिज़ाइन चूज़ कीजिए और अपने दोस्त को, मित्रों को ग्लोबली आप डेडिकेट कर सकते हैं।
क्या बात,
याद रखिएगा, जब आप पचासी रुपीज़ grow trees dot com की वेबसाइट पर जाकर देते हैं और एक पेड़ लगाते हैं तो वो सिर्फ एक पेड़ नहीं होता है, बल्कि उसके बहुत सारे सोशल इम्पैक्ट्स आप साथ में क्रिएट करते हैं।
बिल्कुल।
जैसे मैं पॉइंट वाइज बताऊं, सबसे पहला तो आप इन्वायरमेंट को बेहतर बनाते हैं, ऑक्सीजन को आप आ, हमारे लिए जो चाहिए वो बेहतर बनाते हैं।
बिल्कुल।
दूसरा, जब आप पौधे हमारे सपोर्ट करते हैं काम को, तो आप वाइल्ड लाइफ हैबिटेट को इम्प्रूव करते हैं, वहाँ के वाटर टेबल को आप इंक्रीज़ करते हैं, उसको इम्प्रूव करते हैं। इन पौधों को लगाने से मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को आप रिड्यूस करते हैं, वहाँ के ट्राइबल कम्युनिटी के लिए, रूरल कम्युनिटीज़ के लिए लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी आप क्रिएट करते हैं, वहाँ के वुमेन एम्पावरमेंट में आप उनको सपोर्ट करते हैं, फ्लोरा फौना को आप उसमें सपोर्ट करते हैं, मेंटेन करते हैं, बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करते हैं।
सपोर्ट करते हैं, मेंटेन करते हैं,
And last but not the least, आप हमारे पास लगभग दो दर्जन से ऊपर बहुत बेहतरीन डिज़ाइंस के ई कार्ड हैं, उन्हीं पेड़ों को आप उन ई कार्ड के थ्रू किसी को डेडिकेट कर सकते हैं बिना किसी फ्लावर बुके या ट्रेडिशनल gift के।
बिल्कुल,
सो नेक्स्ट टाइम आप किसी को चॉकलेट बॉक्स या फ्लावर बुके देने के बदले आप उन्हें पेड़ लगा करके उनको डेडिकेट कर सकते हैं।
क्या बात। <laughs> कार्ड सेलेक्ट करने के बदले आप पेड़ लगा करके उनको डेडिकेट कर सकते हैं।
जी, यही मेरा एक छोटा सा संदेश है आप सबके लिए।
क्या बात है। मेरे साथ स्टूडियो में आज W W W dot grow trees dot com जो वेबसाइट है, यानी grow-trees डॉट कॉम के C E O mister Bikrant Tiwary इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में। बहुत सारी बातें करी हैं हमने, नो डाउट। आप ये बताएं कैसा लगा आपको पूरे जमशेदपुर से मिल के और उनसे बातें करके?
बहुत ही बहुत ही बेहतर लगता है। मैं जब भी जमशेदपुर आता हूँ तो मेरे पुराने मित्र यार, इनफैक्ट मेरे कुछ टीचर्स, मैं सबसे मुलाकात करता हूँ तो निश्चित रूप से मुझे बहुत अच्छा लगता है। दस सालों से बाहर हूँ जमशेदपुर से, तो हमेशा मिस करते रहता हूँ। साल में एक दो बार तो ज़रूर आता हूँ और ये साल ख़त्म होने से पहले मैं आया हूँ।
बिल्कुल,
मुझे लोगों से मुलाकात करके, आपसे मुलाकात करके बहुत अच्छा लगा।
क्या बात है। सो पूरे जमशेदपुर की तरफ से और मेरी तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं नौ वर्ष की आपके फ्यूचर प्लान्स के लिए, और साथ ही मेरी क्रिसमस। मुझे बड़ा अच्छा लगा मिलके और इतनी सारी बातें करके आपसे। सो आप शो पर आए, स्टूडियो आए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे बात करने के लिए।
Same to you Prasun ji, मुझे बहुत खुशी लगा आपको आ, हमारे तरफ से growtrees डॉट कॉम के आ, पूरे टीम की तरफ से जमशेदपुर वासियों को भी आ, नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Merry Christmas. Thank you so much for to allowing me to talk about my program, my work on this platform. Thank you so much.
Thank you so much sir, thank you so much.